नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप अभी थंबनेल में देख पा रहे होंगे NHPC JE जिसका रिक्रूटमेंट आप लोगों को मिल चुका है कि रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन आ चुकी है। और यहाँ पर आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ आप लोगों से Job Profile के बारे में, कितनी सैलरी मिलने वाली है और इसकी Job Profile कैसी होती है, कहाँ पर आप जॉब कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं, उनके बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। सेशन में आप लोगों को NHPC JE की जॉब के बारे में बताऊंगा कि कहां से लेकर के जॉब स्टार्ट होगी और किस किस तरीके से आपको जॉब में आगे बढ़ना है, क्या-क्या आपके काम हो सकते हैं, किस तरीके का आपको काम करना पड़ेगा, क्या-क्या चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी, ये सारी चीज़ें मैं आप सभी लोगों को आज यहाँ पर बताने वाला हूँ। सेशन को एंड तक जरूर देखिएगा, आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद होगा। जितने भी स्टूडेंट्स NHPC JE का एग्जाम देने वाले हैं उन सभी के लिए तो ये बहुत ही फायदेमंद और मोटिवेटिंग सेशन होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज का सेशन शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां पर NHPC JE के आप लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज और Job Profile के बारे में ही शुरुआत करता हूं, बताता हूं। यहां पर देखो कितने सारे मैंने लिस्ट लिखी हुई है, सो that आप लोग इसको बहुत अच्छे से समझ पाएं और फील कर पाएं कि एक्चुअली में ये जो जॉब होने वाली है वो कैसी होने वाली है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए, सिविल इंजीनियर्स, सिविल इंजीनियर्स के लिए काफ़ी कुछ होता है यहाँ पर सीखने के लिए, साथ में मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इन सब के लिए भी काफ़ी ऑप्शंस है। तो अगर मैं आप लोगों से बात करूँ तो सबसे पहले होता है supervision of the work. NHPC JE में जो आप लोगों का वर्क हो रहा है उसमें सुपरविजन का ज़रूरत पड़ती है, मतलब आपके अंदर मैनेजरियल स्किल्स आप लोगों की यहाँ पर आ रही होती हैं। फिर उसके बाद क्या है, planning of goals and activities. जिस तरीके से आप अभी जितनी भी प्लानिंग करते हो अपनी एग्जाम की तैयारी के लिए, अब आपको एग्जाम की तैयारी के बाद जब आप सेलेक्ट हो जाओगे तो फिर आपको प्रोजेक्ट की तैयारी करनी है। फिर प्रोजेक्ट के लिए कि ये मेरा गोल है, ये मेरा प्रोजेक्ट है, इसमें से मुझे ये अभी तक कंप्लीट करना है, ये मेरे ऑब्जेक्टिव्स होंगे, वो सारी चीज़ें करनी है। अलॉन्ग विद that आप लोगों ने सुना होगा कि हमने साइंस लिया है, हमने कॉमर्स नहीं लिया, लेकिन जब आप यहाँ पर जॉब करोगे तो आप लोगों को कुछ चीज़ें कॉमर्स की भी सीखनी पड़ेंगी, that is accounting, accounting सीखना पड़ेगा। फिर उसके बाद आप लोगों के पास काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं, काफ़ी बढ़िया पावर आपके हाथ में होती है जहां पर आप कुछ एग्जीक्यूट कर सकते हो, स्कीम्स वगैरह, कोई भी स्कीम वगैरह आप लाना चाहते हो तो वो भी आप ला सकते हो, राइट। फिर उसके बाद जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके जो सीनियर्स होंगे तो सीनियर्स को भी आप लोग असिस्ट कर रहे होंगे, राइट, कि भाई असिस्टिंग सुपीरियर्स, जितने भी आपके सीनियर्स हैं, जो सुपीरियर्स हैं उनको भी असिस्ट करना होता है। फिर उसके बाद क्या है, वहाँ पर जो इक्विपमेंट्स वगैरह होते हैं उनके भी मेंटेनेंस वगैरह की भी आप लोगों को जिम्मेदारी मिलती है। फिर उसके बाद आप लोगों ने कोई भी चीज़ आप देख रहे हो जहाँ पर आपको कोई डिज़ाइन है उसको इंप्लीमेंट करना, आप उसमें डिज़ाइन को भी इंप्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है। कोई एक रिसर्च है उसको भी आप अंडरटेक कर सकते हो। आप लोगों का कोई प्रोडक्ट बन के आया है उसकी टेस्टिंग भी आपके हाथ में होगी। अगर आपने बोल दिया कि नहीं ये प्रोडक्ट सही नहीं है, उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अगर आपने बोला हाँ ये प्रोडक्ट सही है, उसको आप लोगों का एक्सेप्ट किया जाएगा, that is testing of product. फिर उसके बाद क्या होगा, जब आपने प्रोडक्ट को टेस्ट करा फिर उसके बाद आप लोगों से रिपोर्ट मांगी जाएगी, भैया बताइए सब कुछ सही है, कर दें, आगे बढ़ा दें। जब तक आपने रिपोर्ट वगैरह नहीं दी तब तक नहीं हो पाएगा। पॉजिटिव रिपोर्ट दी पॉजिटिव आगे जाएगा, नेगेटिव रिपोर्ट दी नेगेटिव आगे जाएगा। मतलब हर एक चीज आपके पावर में होगी, आपके अंडर में होगी, that is writing of reports. और फिर उसके बाद जब सारी चीज़ें होती हैं और आप लोगों ने सब किसी को भी बैठाया जो आपके आ, मतलब अंडर में काम कर रहा हो, आपने बोला अच्छा बताओ क्या क्या चीज़ें तुमने करी हैं, दिखाओ डेटा दिखाओ, फिर आप डेटा को एनालाइज भी कर सकते हो कि अच्छा इसमें ये सारी चीज़ें, मतलब एक बहुत ही बढ़िया एक अपॉर्चुनिटी मिलती है जहाँ पर आप लोगों को इतनी सारी चीज़ें सीखने के लिए मिल जाती हैं। अब आप ये देखो, Job Profile में एनएचपीसी के बारे में बात करूं तो एनएचपीसी के काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं इंडिया में। इंडिया में अलग अलग लोकेशन पे आपको जॉब मिल सकती है, या फिर इंडिया के इंडिया में जो एनएचपीसी का हेड ऑफिस है वहाँ पे भी जॉब मिल सकती है। अलॉन्ग विद that आपको बताऊं, एनएचपीसी एक ऐसा आप लोगों के लिए आ, एक जॉब है जहाँ पर आप अब्रॉड में भी जॉब कर सकते हो। ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो जाता है आप लोगों के लिए, काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं जस्ट because यहाँ पर प्रोजेक्ट्स बहुत सारे होते हैं और हर प्रोजेक्ट के साथ कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए मिलता है। अब गाइज आगे बढ़ते हुए आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा मैं एनएचपीसी की सैलरी स्ट्रक्चर के बारे में कि भाई इसका सैलरी स्ट्रक्चर क्या होने वाला है, किस चीज़ से तरीके से आप देखोगे तो सैलरी स्ट्रक्चर तो मतलब पैसे तो आपको आने वाले हैं, पैसे के साथ इसमें इतने सारे पर्क्स मिलते हैं। पर्क्स मतलब आप समझ रहे हो, इतने सारे अलाउंसेज मिलेंगे, इतने सारे पर्क्स मिलेंगे कि आपका दिल खुश हो जाएगा, आपको एक्चुअली में फील आएगा कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं जिसको आप देख सकते हैं। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा यहाँ पर कि जब भी कभी जो NHPC JE का जो एम्प्लॉय होता है, सबसे पहले आप जाते हो एज अ जूनियर इंजीनियर और आपके जो सुपीरियर होते हैं एज अ इंजीनियर, उनको आप असेस कर रहे होते हो, क्योंकि आपको एक साल तक प्रोबेशन पीरियड में डाला जाता है और एक साल तक आप चीज़ें सीखते हो, फिर उसके बाद आपका प्रमोशन किया जाता है, राइट। तो यहाँ पर जितने भी लोग होते हैं वहां पर लिखा, देखो लिखा हुआ है that the NHPC JE employees are entitled to the numerous powers. बहुत सारी पावर्स आप लोगों को मिलती हैं। अलॉन्ग विद that perks मिलेंगे आप लोगों के लिए, medical allowances, house rent allowances जिसको हम M A, H R A है ना, सोशल सिक्योरिटी, ये सारी चीजें, फैसिलिटीज वगैरह मिलेंगी, राइट। और ये सारी चीजें आप लोगों को बेसिक सैलरी के ऊपर मिलती हैं, मतलब जो पैसे आपको सैलरी में मिल रहे हैं वो तो मिल ही रहे हैं, अलॉन्ग विद that ये जितनी भी फैसिलिटीज़ हैं सारी की सारी आप लोगों को सैलरी के ऊपर मिलती हैं। अब अगर मैं यहाँ पर पर्क्स के बारे में बात करूँ तो पर्क्स में आप लोगों का डियरनेस अलाउंसेज हो जाता है, परफॉर्मेंस रिलेटेड पे हो जाती है, फिर मेडिकल अलाउंसेज मिल जाता है, मतलब तबीयत खराब हो रही है सरकार पैसे देगी, हॉस्पिटल में एडमिट होना है सरकार पैसे देगी, सिर्फ आपको नहीं आपकी फैमिली को भी। Along with that house rent allowance मिलेगा, इसका कहने का मतलब घर मिलेगा, घर अगर नहीं है वहां पर अवेलेबल तो आप जिस जगह पे रह रहे हो, अगर आप रेंट से रह रहे हो तो आपको रेंट आपको नहीं देना, गवर्नमेंट देगी, that is house rent allowances, right. फिर उसके बाद सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स मिल जाते हैं, जैसे पीएफ मिल जाता है, प्रोविडेंट फंड, पेंशन मिल जाती है, ग्रेचुटी मिल जाती है, पेड लीव्स मिल जाती हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को मिलती हैं। अलॉन्ग विद that आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पर ना आपको एलटीसी भी मिलता है, इसके बारे में बहुत सारे लोग बात नहीं करते हैं। एलटीसी क्या होता है, जब भी कभी जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप बहुत काम कर रहे हो तो गवर्नमेंट कहती है बहुत काम कर लिया, आप थक गए होगे, थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं, अच्छा चलो ऐसा करो आप कहीं घूम के आ जाओ, आपके घूमने का जो पैसा है वो गवर्नमेंट दे देगी। तो आपके जाने के लिए एसी टू टीयर की टिकट्स वगैरह ये सारी चीज़ें आपको गवर्नमेंट देती हैं, राइट। फिर उसके बाद आपको बता दूं, यहाँ पर मैंने ये सारी चीज़ें लिख दिया कि जूनियर इंजीनियर में किस तरीके से होता है। तो जब भी आप कभी भी प्रोबेशन पीरियड में होगे तो आपको किसी भी प्रोजेक्ट में या पावर स्टेशन में या फिर ऑफिसर्स में, है ना, या फिर कोई जॉइंट वेंचर है, इन सभी चीज़ों में आप लोगों को लगा दिया जाता है। बेसिकली कोई भी प्रोजेक्ट होता है, प्रोजेक्ट इंडिया के अलग अलग डिपार्टमेंट्स में अलग अलग जगह पर चल रहा होता है, तो वहां पर आप लोगों का रिक्रूटमेंट किया जाता है, वहां पर आपकी पोस्टिंग होती है और वहां पर उस हिसाब से आप लोगों का पर्क्स वगैरह सेट किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हुए गाइज आप लोगों को यहाँ पर मैं बताऊंगा इसकी सैलरी के बारे में। ऑल दो सैलरी को देख करके आप लोगों को लग रहा होगा उनतीस हज़ार छह सौ, मेरे लाल मैं आप लोगों को बिल्कुल क्लियर क्लियर सारी चीजें बताता हूं जिसको आपको समझना है, ठीक है। बेसिकली जो आपका बेसिक पे होता है, जो स्टार्ट होती है सैलरी, वो यस उनतीस हज़ार छह सौ रुपए से होती है, लेकिन ये सैलरी की रेंज एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ लगभग एक लाख बीस हज़ार तक जाती है। ये आप लोगों की क्या है, ये आप लोगों की सैलरी का स्ट्रक्चर है, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से लेकर के एक लाख उनतीस हज़ार पाँच सौ, उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये तक, ठीक है। इसमें जो आप लोगों का जो ग्रेड पे दिया जा रहा है वो बयालीस सौ का है, जिसमें आपकी जो सैलरी बेसिक पे, जो बेसिक पे है वो बनती है उनतीस हज़ार छह सौ रुपये। ये क्या है, बेसिक है। फिर उसके बाद आपको T A D A, H R A, paid leaves और बहुत सारी चीज़ें जो मिलती हैं, उसके बाद जो आप लोगों की सैलरी बनती है वो अप्रॉक्सीमेटली पचपन हज़ार से सत्तर हज़ार के बीच में मिलती है, जहां पर आप सारे बेनिफिट्स को लेकर के चलते हो। अब देखो यहां पर जो लिखा है हाउस रेंट अलाउंसेस, यहां पर एक्स सिटीज, वाई सिटीज और जेड सिटीज, इनके हिसाब से twenty four percent, sixteen percent, eight percent, ये क्या है, ये जगह के हिसाब से फर्क पड़ता है कि अगर आप लोग जिस लोकेशन पे हो वो एक्स सिटीज के अंदर आता है तो उसमें ट्वेंटी फोर परसेंट मिलेगा, वाई सिटीज के अंदर आता है तो सिक्सटीन परसेंट, अगर जेड सिटीज के अंदर है तो एट परसेंट। ये डिपेंड करता है कि आप लोग किस प्लेस पर हैं। अगर आप किसी मेट्रो सिटी में है तो वहाँ पर रेंट ज़्यादा होगा तो उसके लिए अलग प्रोविज़न है कि भाई अब रेंट ज़्यादा है तो आपको रेंट ज़्यादा देना पड़ेगा, तो गवर्नमेंट आपको ज़्यादा पैसे देगी। अगर आप किसी ऐसी जगह पे हैं जहाँ पर रेंट कम है घर का, तो वहाँ पर फिर गवर्नमेंट आपको कम पैसे देगी। बट आप लोगों का ऑलमोस्ट अगर मैं बोलूँ तो आ, मेरे पापा भी गवर्नमेंट ऑफिसर हैं, तो मतलब हमने ऐसा चीज़ देखी है, पापा का कई बार ट्रांसफ़र भी होता था, तो हम लोगों ने ये चीज़ देखी है कि आ, जो घर मिलते हैं ना गवर्नमेंट के हिसाब से, जो घर मिलते थे वो बहुत बढ़िया घर होते थे। बढ़िया कहने का मतलब कि बड़े घर मिलते थे। कई बार आ, मतलब एक जगह पर ऐसा हुआ था जहाँ पर हम लोगों ने खुद का रेंट पे लिया था, गवर्नमेंट से उस समय नहीं मिल पाया था, तो खुद से भी जब लिया था तो उसमें भी मतलब गवर्नमेंट से ही जो एचआरए मिलता है वो तो पापा को मिलता ही था, लेकिन जो घर हमने लिया था वो भी आ, सिमिलर टू जो गवर्नमेंट में घर मिलते हैं ना उनके जैसा था। प्रॉपर बड़ा घर मिलता है जिसमें आपका गार्डन वार्डन भी होता है। सोचो हमारे घर में एक बड़ा सा आम का पेड़ था, इतना बड़ा घर लिया था हमने, मतलब घर के अंदर बाउंड्री चार दीवारी के अंदर वो था। लगभग दो दो गाड़ियों की पार्किंग थी, दो कार पार्क हो सकती थी, दस दस बाइक पार्क कर लो, इतनी जगह थी, है ना। खेलने के लिए अच्छा था, झूला लगा के रखा हुआ था, इतनी बड़ी जगह मिलती है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को इसमें मिल जाती हैं और जैसे जैसे आपके प्रमोशन होते हैं आप लोगों के लिए काफ़ी कुछ होता है। अब डियरनेस अलाउंसेस के बारे में बात करूँ तो 17% तो आप लोगों का डियरनेस अलाउंसेस मिल जाता है गाइस। काफ़ी बढ़िया ये आप लोगों के लिए Job Profile हो जाती है। और Job Profile में जो आपका काम है that is a managerial work, मतलब कहने का क्या है, ये नहीं है कि ये कर दो वो कर दो, नहीं, इट इज़ लाइक आप रिसर्च में भी जाओगे, आपको डेटा भी सबमिट करना है, आप लोगों को रिसर्च भी अपडेट करनी है, आप लोगों को इक्विपमेंट्स का भी मेंटेनेंस करनी है, आप लोगों को हर एक चीज़ आप लोगों से ही गुजर के जाएगी। अपने सीनियर्स के साथ रह के आप बहुत कुछ नया सीखते हो जिसमें आपको बहुत फ़ायदे मिलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद गाइज आगे बढ़ते हुए हम लोगों को इसकी तैयारी के बारे में भी कुछ बातें करनी है। तैयारी के बारे में भी देखेंगे कि किस तरीके से बात करनी है, लेकिन उसके अलावा आप लोगों को जो मैंने अलाउंसेस बताए थे वो यही अलाउंसेस हैं। जस्ट लाइक डियरनेस अलाउंसेस हो गया, हाउस रेंट अलाउंसेस हो गया, कैफेटेरिया अलाउंसेस हो गया, मतलब कुछ खाने पीने के लिए वो भी मिलेगा, है ना, जिसको हम लोग पीआरपी बोलते हैं, that is performance related pay होता है। एक मेडिकल फैसिलिटीज़ होती हैं जिसमें आप लोगों के घर के जितने भी हैं सबका हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह हो रखा होता है कि कभी भी आप लोगों को अगर हॉस्पिटल में भी एडमिट होना पड़ा, भगवान ना करे कभी ज़रूरत पड़े, लेकिन अगर पड़ती है तो उसके लिए भी गवर्नमेंट ही आपको सारे के सारे पैसे देगी, आप लोगों का एक रुपये भी खर्चा नहीं होने वाला है। It means what? It means जितनी आपकी सैलरी मिल रही है, जितनी भी आपकी सैलरी मिल रही है, ना ही उसमें घर का देना है, ना ही खाने का देना है, क्योंकि आप लोगों को कैफेटेरिया अलाउंसेस भी मिल रहा होगा, ना ही आप लोगों को मतलब ना रहने का देना है ना खाने का देना है, किसी चीज़ का आपको पैसे नहीं लगने वाले। सैलरी जो आ रही है वो प्रॉपर आपके जेब में ही आएगी, बाकी सारी चीज़ें आप लोगों के अलाउंसेस में हो जाती हैं। हाँ, आपके कुछ अलग शौक हैं तो बात अलग है, उसमें आप खर्चे करिए, लेकिन बाकी सारी चीज़ें इसमें हो जाती हैं। देन उसके बाद सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स हो जाते हैं, जस्ट लाइक प्रोविडेंट फंड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी लोग जानते होंगे। पेंशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है जिसके बारे में आप जानते हैं। ग्रेचुटी जो क्या होता है, आप लोगों की सैलरी से कुछ अमाउंट काट लिया जाता है और फिर बाद में जब आप रिटायर होते हो तो उस समय आपको एक लमसम अमाउंट मिलता है, लाखों में वो पैसे मिलते हैं, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा बड़ी रकम हो जाती है अगर आप अभी से ही कनेक्ट होते हो तो बाद तक में जा करके काफ़ी बड़ी रकम हो जाती है वो ग्रेचुटी जो आप लोगों को मिलती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर उसके बाद पेड लीव्स, ये सब कुछ आप लोगों को किसमें मिल जाता है, आप लोगों की इसी जॉब में जो Job Profile मैं डिस्कस कर रहा हूँ आप लोगों के साथ। अलॉन्ग विद दैट गाइज, अब मैं बात कर लेता हूँ थोड़ा सा तैयारी के बारे में। गाइस, जब भी कभी हमें एनएचपीसी एग्जाम की या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है, जब आप इतनी बड़ी Job Profile को देख रहे हो तो इतनी बड़ी Job Profile के लिए मेरे लाल मैं ये तो नहीं बोलूंगा कि घर में बैठ करके सेल्फ स्टडी करो, सेल्फ स्टडी से तैयारी करके बस सिलेक्शन ले लो, क्योंकि सेल्फ स्टडी से तैयारी करके सिलेक्शन होगा लेकिन पक्का नहीं है कि वो इसी बार होगा। आपकी स्पीड कैसी है, आप कितने पेस में चल रहे हो, आपके कॉन्सेप्ट्स कितने क्लियर हैं, आप कैसे क्वेश्चंस लगा रहे हो, कैसे टेस्ट सीरीज लगा रहे हो, कुछ नहीं पता होता। और आप लोगों को यह भी नहीं पता होता कि आप लोगों के जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो कैसी तैयारी कर रहे हैं। तो कई बार ऐसा हो जाता है जैसे कि मैं जब मैं तैयारी कर रहा था तो जब मैं आ, मतलब मैंने शुरुआत ही करी थी, तो शुरुआत करते समय मैंने बैचेस वगैरह लिए, लेकिन कई बार ऐसा हो जाता है कि आप लोग छः महीने सात महीने तैयारी कर चुके हो, आपको लगता है मुझे सब बन रहा है, फिर उसके बाद आप तैयारी नहीं करते हो, है ना। आपको लगता है नहीं मैं घर बैठ के तैयारी कर लूँगा, लेकिन आई वॉज द वन जिसने जब मैंने लगभग डेढ़ साल के करीबन तैयारी करी थी, जिसके बाद मैंने बहुत सारे एग्जाम्स, लगभग आठ नौ एग्जामिनेशन एक साथ निकाले थे, आप सभी लोगों को बताया मैंने। तो जब मैं तैयारी कर रहा था तो मैंने क्या किया था, छः सात महीने में जब एक बैच ओवर हो गया था तो मैंने दूसरे बैच में एडमिशन ले लिया था। उसका रीज़न था, उसका रीज़न ये था कि मेरी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी थोड़ा और बढ़ गई थी। जब आप कोई भी एक चीज़ पढ़ते हो फिर उसके बाद वापस से वो चीज़ वापस पढ़ते हो तो कुछ और नया सीखने के लिए मिलता है, कुछ और नया सीखने मिलता है। तो मेरी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बढ़ गई थी। अलॉन्ग अलॉन्ग विद दैट एक चीज़ और हुई थी मेरे साथ, मैं ना उनके कांटेक्ट में रह रहा था जो साथ में तैयारी कर रहे थे, तो मुझे अपना लेवल पता चलता रहता था कि अच्छा ये तैयारी कर रहा है लेकिन इनका लेवल ये है, हम तैयारी कर रहे हैं हमारा लेवल ये है। अगर हम कहीं पे कम होते थे तो मेहनत और करने लग जाते थे कि भाई जो मेरे बैच के लोग हैं वो जब इतनी तैयारी कर रहे हैं तो सोचो पूरे इंडिया में कितने सारे लोग हैं जो तैयारी कर रहे होंगे, तो एटलीस्ट मुझे अपने लेवल को बढ़ा के रखना और उसके लिए आपके कॉम्पिटिटर्स का आपके साथ होना, आपके कॉम्पिटिटर्स के बारे में आपको पता होना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और इन्हीं सब के लिए आप लोगों को ज़रूरत पड़ती है बैचेस की। मैं बैचेस के बारे में भी आप लोगों को एक बार बता देता हूं। बैचेस के बारे में आ, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर NHPC JE के लिए सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल तीनों के लिए यहां पर बैचेस हैं। अगर गाइज मैं आप लोगों से बात करूं तो यहां पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए आप लोगों का बैच है जो 26 जून से शुरू होने वाला है। सिविल इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए भी आप लोगों के पास बैचेस बने हुए हैं, जहां पर आप जा करके बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हो। अगर कोई मुझसे पूछे कि क्या मुझे बैच लेना चाहिए कि नहीं, तो देखो मैं आप लोगों को सिंपल एक फंडा बताऊंगा। अगर आप किसी बैच में इनरोल्ड हैं देन आई विल से नहीं, मत लेना, क्योंकि आपको तैयारी करने के लिए पहले से ही एक बैच मिल चुका है जिसमें आप तैयारी कर रहे हो। अगर आप घर में बैठ करके सेल्फ स्टडी कर रहे हो या फिर अगर घर में बैठ करके आपने पहले तैयारी करी थी, अभी सिर्फ और सिर्फ रिवीजन कर रहे हो या फिर क्वेश्चंस लगा रहे हो, देन आई विल रिकमेंड कि आप लोगों के पास बैच होना चाहिए, क्योंकि चीज़ें बदलती रहती हैं, अपडेट होती रहती हैं, सिलेबस अपडेट होता है, कॉन्टेंट अपडेट होता रहता है, तो उसके लिए आप लोगों को अपने जो तैयारी का लेवल है उस लेवल तक पहुँचना ज़रूरी है। अलॉन्ग विद दैट अगर आप लोगों का ये मानना है, जो मेरा मानना था कि मुझे कॉम्पिटिटर्स के बारे में भी पता होना ज़रूरी है, तो उसके लिए भी आप बैच ले सकते हैं। सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल तीनों के लिए यहाँ पर बम्पर वैकेंसीज के साथ बढ़िया बैचेस डिजाइन कर दिए गए हैं, आप जिनको अवेल कर सकते हैं। engineers adda जो आपका चैनल है इसमें आपकी तैयारी भी हो रही है। अलॉन्ग विद दैट आपको बता दूं, अड्डा 24/7 में भी जा करके, जो अड्डा 24/7 की वेबसाइट है वहां पर जाकर के आप इन बैचेस को देख सकते हैं और जा करके खुद को इनरोल कर सकते हैं। जब भी कभी इनरोल करने जाइए तो यूज़ कर लीजिएगा कोड वाई वन डबल सिक्स। ये जो कोड है इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। मैक्सिमम डिस्काउंट तो भाई हर किसी को चाहिए होता है, इंडिया में अगर रह रहे हो तो डिस्काउंट के बिना तो चलता ही नहीं। हम सब्जी खरीदने भी जाते हैं तो फ्री में धनिया मिर्च तो चाहिए ही चाहिए। इसी तरीके से देखा जाए तो कोई भी बैचेस लेने जाते हो तो उसमें भी engineers adda भी ये कोशिश करता है कि आप लोगों को जो बैचेस है वो अफोर्डेबल प्राइस में प्राप्त हो। तो गाइज इसके लिए मैं आपको दिखा भी देता हूं कि इस किस तरीके से आप NHPC JE के बैचेस में इनरोल कर सकते हैं खुद को। तो गाइज सबसे पहले आप लोग गूगल को खोल लीजिएगा और यहां पर जाकर के लिख दीजिएगा that is Adda 24/7।
यहाँ पर जाना है और आप लोगों को लिखना है अड्डा 24/7। किसी ने पहले से व्हाट्सएप का कुछ ओपन किया होगा तो वो खुला हुआ था। ओके, अड्डा 24/7 में आप जैसे ही जाएंगे, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ऑल कोर्सेज। ऑल कोर्सेज में क्लिक करिएगा। ऑल कोर्सेज में AE JE exams के अंदर जाइएगा। AE JE exams के अंदर जैसे ही आप पहुंचेंगे वैसे ही आप लोगों को बता दूं गाइस कि यहाँ पर देखो NHPC को आपको सर्च करना है और जैसे ही आप NHPC को सर्च करेंगे तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को NHPC मिल जाएगा। इतने सारे एग्जाम्स हैं। फॉर एग्जांपल चलो हम मैकेनिकल इंजीनियरिंग में चलते हैं। देखो यहाँ पर इंजीनियरिंग की आप स्ट्रीम सेलेक्ट कर सकते हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में चलेंगे और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में अगर आप देखें तो ये लिखा हुआ है NHPC, दिख रहा है, क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोगों को NHPC JE का बढ़िया सुंदर सा बैच दिख जाएगा, जिसका प्राइस यहाँ पर दिख रहा है ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़, लगभग twenty six twenty four rupees, right, सवा छब्बीस सौ का बैच है। लेकिन इस बैच को मैं और भी ज़्यादा सस्ता कर सकता हूँ। किस तरीके से, जब आ, मैं इसमें यूज़ करूँगा एक मैजिकल कूपन कोड जिसका मैंने आ, यहाँ पर आ, जिक्र भी करा था। और उसके लिए आप लोगों को बता दूंगा इस क्या करना है। आप लोगों को यहाँ पर देखो ये जो बाय नाउ का आपको दिख रहा है ना ऑप्शन, इसमें क्लिक करिएगा, right. Okay, just a second, इसको थोड़ा सा नीचे करते हैं। यस, ये जो बाय नाउ दिख रहा है, इस बाय नाउ में आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप बाय नाउ में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिख रहा है enter coupon code. Enter coupon code में आपको क्या लिखना है मेरे लाल, एंटर कूपन कोड में आपको लिखना है वही magical coupon code Y one six six, right. Y one six six करके जैसे आप इसको अप्लाई करेंगे, एंटर करेंगे, यही बैच आप लोगों का ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ का हो जाएगा। मतलब दो सौ रुपये का एक्स्ट्रा एडिशनल डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। तो मतलब देखो जितना भी आपको डिस्काउंट मिले उतना अच्छा है यार। और अगर आप चौबीस सौ रुपये की इन्वेस्टमेंट करके अपने एग्जाम को क्लियर कर लेते हो तो उससे बड़ी कोई और बात हो ही नहीं सकती। तो गाइज इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा और फिर उसके बाद आप लोग तैयारी करना शुरू कर दीजिए। मेक श्योर आप लोग यूज़ करें code Y one double six for maximum discount. तैयारी बढ़िया तरीके से करें और तैयारी करके खुद का नाम, घर वालों का नाम, सभी का नाम रोशन करें। तो ऑल द वेरी बेस्ट, मिलेंगे फिर अपन नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।